हाय बच्चों, मेरा नाम केतन है, मैं डीसी एलुमनाई हूँ और आप मुझे Doubtnut के चैनल पे देख रहे हैं। तो गाइस आज हम बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक की बात करने वाले हैं फ्रॉम ELECTROCHEMISTRY चैप्टर, जिसका नाम है कंडक्टिविटी एंड कंडक्टेंस, राइट। तो जो लास्ट टॉपिक है बिल्कुल आप कह सकते हो इस चैप्टर का ELECTROCHEMISTRY, जो कंडक्टिविटी और कंडक्टेंस है ना, कापा और जी की बात कर रहा हूँ बेसिकली। मैं मैं किसकी बात कर रहा हूँ? मैं कापा और जी, के स्टैंड फॉर गाइस कापा। कापा का मतलब क्या होता है, ध्यान रखना प्लीज, इसे बोलते हैं हम कंडक्टिविटी, राइट। क्या बोलते हैं इसको हम? कंडक्टिविटी। और जी को क्या बोलते हैं? कंडक्टेंस, ठीक है। इसको हम स्पेसिफिक कंडक्टेंस भी बोल देते हैं, एक ही बात है। स्पेसिफिक कंडक्टेंस बोल दो या कंडक्टिविटी बोल दो, ठीक है, एक ही बात है, राइट। तो गाइस इस, इस मैं कोशिश करूं, मैं कोशिश ये कर रहा हूं कि जेईई मेंस के 2014 में क्वेश्चन आया हुआ है, इस सवाल से आपको कंडक्टेंस और कंडक्टिविटी के फॉर्मूले से रूबरू कर दूं और आपको बता दूं कि कैसे फॉर्मूला अप्लाई करके आंसर आ जाता है, ठीक है। यहाँ पर गाइस सिर्फ दो ही फॉर्मूला लगेंगे, अगर आपको मैं एक बार हाईलाइट कर देता हूँ, दो फॉर्मूला में यूज करने हैं, दैट्स इट। उसके अलावा यहाँ पर कोई और फॉर्मूला तीसरा यूज नहीं होने वाला, उसके बेसिस पे आंसर यहाँ पर आ जाएगा। कैसे यहाँ पर देखना एक बारी, अ, एक होता है फॉर्मूला गाइस G into G star is equal to kappa, और एक होता है lambda M is equal to kappa into thousand by M, ठीक है। एम क्या होता है, ये लैम्डा एम क्या होता है, इसे कहते हैं मोलर कंडक्टिविटी, इसे कहते हैं guys molar conductivity, okay. This is called as molar conductivity. G तक को मैंने बता दिया कंडक्टेंस है, कापा को मैंने बता दिया क्या है, कंडक्टिविटी है। जी स्टार क्या है गाइस, सेल कांस्टेंट है। जी स्टार क्या है, सेल कांस्टेंट है, जो कि क्या होता है एल बाई ए। एल क्या होता है, लेंथ, ठीक है, एल क्या होता है लेंथ, और ए क्या होता है area of cross section, right, ठीक है। तो ये दो ही फॉर्मूला यूज होंगे और एक क्वेश्चन का इस जेईई मेंस का हम सॉल्व कर देंगे। तो यहाँ पर आइडिया वही था कि कंडक्टेंस और कंडक्टिविटी को मैं क्वेश्चन से एक्सप्लेन करूँ जो प्रीवियस है जेईई मेंस में आया हुआ है। तो आइए जरा डिस्कस करते हैं कैसे इस क्वेश्चन को हम गाइस कंडक्टेंस और कंडक्टिविटी की हेल्प से इस क्वेश्चन को सॉल्व हम कर सकते हैं। ध्यान रखना, एक बात बता देता हूँ आपको, यहाँ ना रेजिस्टेंस वर्ड आपको दिख रहा होगा, देखो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये रेजिस्टेंस लिखा है, ये रेजिस्टेंस लिखा है। तो रेजिस्टेंस का उल्टा बेटा कंडक्टेंस होता है। रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल क्या होता है, कंडक्टेंस होता है। इनफैक्ट रेजिस्टिविटी का रेसिप्रोकल कंडक्टिविटी होता है, ठीक है। तो अगर हमें रेजिस्टेंस दे रखा है लेट से 550 ओम्स, तो अगर मैं कंडक्टेंस निकाल तो हम क्या करेंगे, one by fifty ohms, one by fifty ohm inverse कर देंगे, ठीक है। तो ध्यान रखना conductance is equal to one by R. R आपको पता है क्या होता है गाइस, रेजिस्टेंस। क्या होता है, रेजिस्टेंस, ठीक है।
ऑल्दो फॉर्मूला पता नहीं, मतलब, अ, कोई बड़ा, मैं कह सकता हूँ कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला नहीं है, बट पता होना चाहिए कंडक्टेंस का उल्टा रेजिस्टेंस और कंडक्टिविटी का उल्टा रेजिस्टिविटी होता है, ठीक है। तो देखिए इन दोनों फॉर्मूले की हेल्प से गाइस कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, विल सी दैट, ठीक है। इन दोनों के फॉर्मूले की हेल्प से ही हमें क्या करना है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है और कुछ नहीं करना। तो आइए जरा बढ़ते हैं इस क्वेश्चन पे, एक बार देखते हैं कैसे करना है इस क्वेश्चन को। तो लेट्स सी दिस क्वेश्चन, ठीक है। आइए देखते हैं इसको। इन दोनों फॉर्मूले को ही गाइस इसमें क्या करना है, यूज करना है। हाँ, एक चीज और थी, इस फॉर्मूले में गाइस यूनिट्स में बच्चे बहुत गलती करते हैं। यूनिट्स क्या होते हैं आपको मैं बता देता हूँ। इसकी होती है जीमन सेंटीमीटर इनवर्स, इसकी यूनिट होती है मोल्स पर लीटर, ठीक है, ध्यान रखना प्लीज। तभी इसकी यूनिट्स क्या निकल के आती है, siemen centimetre square mole inverse, ठीक है। बट आपको क्वेश्चन में दे रखा है, आपको निकालना है siemen metre square mole inverse, तो ध्यान रखना हमें सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। बस यही गलती होगी, अदरवाइज तो कोई क्वेश्चन में गलती गाइस गलती होने के चांसेस नहीं होंगे। Otherwise put the formula and get the answer वाली फीलिंग होगी फॉर्मूले के अंदर, ठीक है। बट यूनिट का पहचानना है तो मैंने आपको देखो स्पेसिफाई कर दिया है कि कापा की यूनिट क्या होनी चाहिए, जीमन सेंटीमीटर इनवर्स होनी चाहिए, ठीक है। और, अ, मोल की यूनिट, मोलारिटी, जैसे मोलारिटी ना, ये मोलारिटी की यूनिट क्या होती है बेटा, मोल्स पर लीटर होनी चाहिए, तब जाके ये आपका answer siemen centimetre square mole inverse में आता है, ठीक है। या फिर अगर आपको डायरेक्टली ही मीटर इनवर्स में चाहिए, अगर आपको डायरेक्टली इसी यूनिट्स में आंसर चाहिए तो पता है क्या करो, फॉर्मूला थोड़ा चेंज हो जाता है, फॉर्मूले में इतना हो जाता है, देखो फॉर्मूले में बस इतना ही चेंज आएगा कि जो लैम्डा एम होगा ना वो हो जाएगा कापा बाई एम, क्या हो जाएगा, कापा बाई एम। तो इस केस में बस मोलारिटी भी ध्यान रखना किसमें होनी चाहिए, मोल्स पर मीटर क्यूब में होनी चाहिए, और आपका कापा किसमें होना चाहिए, जीमन मीटर इनवर्स में होना चाहिए। तो किसमें आ जाएगा automatically, siemen metre square mole inverse में आ जाएगा। तो आपकी मर्जी है गाइस, कोई सा ही फॉर्मूला लगाओ, आंसर आएगा ही आएगा। अल्टीमेटली मैं कहना चाह रहा हूं, मुझे लगता है ये दोनों फॉर्मूला में याद होने चाहिए, ये वाला फॉर्मूला छोड़ दो भाई, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये वाला फॉर्मूला दोनों याद होने चाहिए, उसके बाद जो एक्सपेक्ट करेगा आंसर वो हम बता देंगे, क्या दिक्कत है भाई। सेंटीमीटर स्क्वायर में आ रहा है तो मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट नहीं कर सकते क्या? कर सकते हैं। एक centimetre ten to minus two metre होता है, ठीक है, राइट। तो आइए जरा बढ़ते हैं इस क्वेश्चन पे, देखते हैं कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, देखते हैं गाइस, आइए, ठीक है। सिर्फ दो ही फॉर्मूले से गाइस एक क्वेश्चन हमारा हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, राइट। तो देखिए जरा कैसे करेंगे इतने सिंपल तरीके से इस क्वेश्चन को। देखिए पहले बढ़ते हैं लाइन, वो कह रहे हैं resistance of point two molar solution of an electrolyte is 50 ohms, ठीक है। Resistance of point two molar of a solution जिसका 50 ओम रेजिस्टेंस है, ठीक है, उसका कंडक्टेंस क्या होगा गाइस, one by fifty, one by fifty ohm inverse, ठीक है। मैंने आपको बताया था कंडक्टेंस होता है G, that is reciprocal of resistance, right. और स्पेसिफिक कंडक्टेंस दे रखा है बेटा, स्पेसिफिक कंडक्टेंस का मतलब मैंने अभी बताया था क्या होता है, कापा, मतलब कंडक्टिविटी। तो कापा की वैल्यू दे रखी है बेटा हमें, कितनी दे रखी है, कापा दे रखा है हमें 1.4 जीमन मीटर स्क्वायर। मैं क्या करूँगा अगर इसको ना सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेता हूँ, तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट होगा तो क्या होगा, 1.4, Siemen 1.4 into ten to power minus two siemen centimetre inverse. ठीक है, यहाँ तक आ गए। अब क्या करते हैं गाइस, हम देखो कापा दे रखा है, जी दे रखा है। आपको मैंने बताया था कि कापा और जी का एक ही फॉर्मूला है, that is G into G star is equal to kappa. तो एक्चुअली यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जी स्टार निकल के आ जाएगा, G into G is equal to kappa, G into G star is equal to kappa. तो यहाँ से जी स्टार निकल के आ जाएगा, वो क्या होगा, देखो क्या होगा, कापा बाई जी। तो कापा ये है और जी क्या है बेटा, जी है हमारा वन बाय फिफ्टी। ठीक है, ये हमारी वैल्यू आ गई। अच्छा, इस वैल्यू को कहीं हम आगे ये यूज करेंगे ऑब्वियसली, यहाँ पर आगे स्टॉप थोड़ा हो जाएगा, कहीं वैल्यू आगे यूज होगी। तो अभी हमने सेकंड पार्ट तो क्वेश्चन नहीं पढ़ा है, अभी हमने सिर्फ यहाँ तक पढ़ा था, दैट्स इट। अभी हमने सिर्फ यहाँ तक पढ़ा है, तो यहाँ तक तो ये बात समझ में आ गई भाई रेजिस्टेंस गिवन था तो कंडक्टेंस निकाल लिया, स्पेसिफिक कंडक्टेंस गिवन था तो कंडक्टिविटी निकाल लिया, कि आपका कापा वैसे कहता हूँ, है ना। और वन पॉइंट, और मैंने क्या किया, यहाँ से जी स्टार निकाल लिया। नेचुरली से कहीं यूज करूंगा वो आगे यूज करूंगा, because second part of the question भी है, आप पढ़िए ध्यान से। तो रेजिस्टेंस फिर दे रखी है हमें पॉइंट फाइव मोलर सोल्यूशन की, सेम इलेक्ट्रोलाइट है बट उसकी रेजिस्टेंस कितनी होगी, टू एटी ओम्स हो चुकी है। ठीक है, और हमें क्या निकालना है गाइस, हमें निकालना है कंडक्टिविटी क्या है, हमें क्या निकालना है, कंडक्टिविटी क्या, मोलर कंडक्टिविटी क्या है, क्या निकालना है, मोलर कंडक्टिविटी। मोलर कंडक्टिविटी का मतलब क्या है, लैम्डा एम निकालना है। क्या निकालना है बेटा, लैम्डा एम। मैंने आपको बोला भी था दो ही फॉर्मूला लगेंगे, एक कापा वाला लगा और एक लैम्डा एम वाला लगेगा। ठीक है, तो आइए देखते हैं इस जी स्टार जो हमने निकाला है इसको हम आगे कैसे कहाँ यूज कर सकते हैं। तो आइए जरा डिस्कस करते हैं गाइस, देखते हैं। देखिए एक बारी गाइस, लैम्डा एम की वैल्यू क्या होती है, अभी मैंने बताया था लैम्डा एम की वैल्यू क्या होती है, kappa into thousand by M. ठीक है, कापा कौन सा ही है, ये सब जो बात हो रही है सारी पॉइंट फाइव मोलर के लिए बात हो रही है गाइस। तो पॉइंट फाइव मोलर के लिए तो स्पेसिफिक कंडक्टेंस गिवन नहीं है क्वेश्चन में, तो पहले हमें निकालना पड़ेगा वो, इसका मतलब दैट मींस कापा निकालो पहले पॉइंट फाइव मोलर का, कितना होगा जी, क्या होगा बेटा, जी इंटू जी स्टार दोबारा से। तो जी हमें आई थिंक दे रखा है कितना है, देखो टू एटी ओम्स, हमें रेजिस्टेंस दे रखा है, तो रेजिस्टेंस से कंडक्टेंस आ जाएगा जो कि क्या होगा वन अपॉइंट टू एटी। ठीक है, जी स्टार की वैल्यू वो रखी है यहाँ पर, तो जरा पुट करते हैं और आंसर निकालते हैं। बताइए कितना आ रहा है, वन अपॉइंट टू एटी इंटू कितना होगा one point four ten to power minus two into fifty. अब ऐसे रहने दो वैल्यू। ठीक है, वैल्यू आ गई। ये किसमें आ रही है ऑटोमेटिक गाइस, ये आ रही है जीमेन सेंटीमीटर इनवर्स में, क्योंकि ये वैल्यू किसमें थी, जीमेन सेंटीमीटर इनवर्स में। ठीक है, right, I hope it is clear. ठीक है गाइस, तो कुछ नहीं करा मैंने, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन कर रहा हूं। पहले मुझे कंडक्टेंस और कापा गिवन था तो मैंने जी स्टार निकाल लिया, जी स्टार को आगे यूज कर लिया तो इसका कापा आ गया। अब इसका कापा आ गया, इसको यहां पुट करूंगा तो क्या आ जाएगा, मोलर कंडक्टिविटी आ जाएगा। तो आइए जरा पुट करते हैं मोलर कंडक्टिविटी और आंसर देखते हैं कितना आता है। तो ये कितना आ रहा है बेटा, one upon two eighty into one point four ten to power minus two into fifty into thousand, और ये किसमें बोला था मैंने, मोल्स पर लीटर में होना चाहिए, तो point five molar moles per litre ही होता है, तो पॉइंट फाइव। बट ध्यान रखना जो आंसर आएगा वो siemen centimetre square mole inverse में आएगा। मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर चुका हूं, मैंने बताया था अगर आपका मोलारिटी मोल्स पर लीटर में हो, राइट, और कापा आपका किसमें हो बेटा, कापा किसमें हो आपका, जीमन सेंटीमीटर इनवर्स में हो, तो जो यूनिट्स आती हैं वो क्या होती हैं, ये होती हैं। बट हमसे पूछा क्या गया है, हमसे पूछा ये गया है, तो हम कुछ नहीं करेंगे, सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर देंगे। ठीक है, आइए डिस्कस करते हैं, सॉल्व ही करना है तो बस गाइस हो गया क्वेश्चन। तो ये इससे गया, ये इससे टेन से गया, ये क्या है ट्वेंटी, ये टेन गया, कितना आ गया वन बाई टू टेन की पावर माइनस और प्लस वन, दैट इज कितना आ गया वन अपॉन मतलब फाइव आ गया आंसर। कितना आ गया बेटा आंसर, फाइव आ गया, five siemen centimetre square mole inverse. But हमसे पूछा क्या गया था बेटा, हमसे पूछा था siemen metre square mole inverse में निकालो। किसमें निकालो, siemen metre square mole inverse में निकालो। तो सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना बेटा, तो क्या करेंगे, टेन टू पावर माइनस फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, है ना, सिंपल सी बात है। अरे भाई एक सेंटीमीटर कितना होता है, एक सेंटीमीटर कितना होता है, ten to minus two metre नहीं होता क्या? तो इसका मतलब स्क्वायर क्या होगा, ten to minus four metre square हो जाएगा। तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा, ये आ जाएगी वैल्यू, क्या आ जाएगी वैल्यू है, ये आ जाएगी फाइव, ठीक है, वैल्यू क्या आएगी five into ten to power minus four siemen metre square mole inverse. ठीक है, तो लिख लो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा बी पार्ट। आंसर क्या हो जाएगा बेटा, बी पार्ट। तो देख लो जरा, दो फॉर्मूले में दोबारा से हाईलाइट करूंगा, एक ये फॉर्मूला था, सॉरी एक ये फॉर्मूला था, राइट, एक ये फॉर्मूला था बेटा, इसको हाईलाइट किया है, और एक ये फॉर्मूला था, इसको हाईलाइट करके ये आंसर निकाल लिया जो जेईई मेंस 2014 में आया था। तो बच्चों सब में आया या नहीं आया, एक बार हाँ या ना में जवाब दीजिए। पोल रन कर रहा हूं मैं, ठीक है, एक पोल रन हो रहा है गाइस, सब में आया या नहीं आया? ये क्वेश्चन इतना सिंपल तरीके से हमने सॉल्व करा है, इसमें सिर्फ दो फॉर्मूला इन्वॉल्व थे, उनको इन्वॉल्व करके हमने क्वेश्चन को कर लिया है। तो कंडक्टेंस और कंडक्टिविटी पे बेस ये न्यूमेरिकल जो जेईई मेंस में आया हुआ है बेटा, क्या हमें क्लियर है? जरा हाँ या ना में जवाब दीजिए। ओके बेटा, कुछ नहीं किया, मैं दोबारा से एक बार रिपीट कर देता हूं। मैंने क्वेश्चन में पहले बोला था कि आपके पास पॉइंट टू मोलर सोल्यूशन का, ध्यान सुनना प्लीज, पॉइंट टू मोलर सोल्यूशन का रेजिस्टेंस गिवन है 50 ओम्स। तो मैंने कहा यार हमें तो फॉर्मूला पता है G star into G is equal to kappa, और जी की क्या, क्या होता है, जी होता है कंडक्टेंस होता है। क्या होता है बेटा, जी कंडक्टेंस होता है, और कंडक्टेंस क्या होता है, रेजिस्टेंस का उल्टा होता है, रेसिप्रोकल होता है, राइट। तो इसका मतलब अगर 50 ओम दे रखा था तो कंडक्टेंस कितना हो गया, वन बाई फिफ्टी हो गया, ठीक है। और कापा की वैल्यू दे ही रखी थी 1.4 सीमेन मीटर इनवर्स, तो मैंने क्या किया, सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। क्यों? क्योंकि मुझे पता है इस फॉर्मूले में कापा अगर रखना होगा तो सेंटीमीटर में इनवर्स में करना होगा, इसलिए मैं बार बार सेंटीमीटर इनवर्स में कन्वर्ट कर रहा हूँ, ठीक है। यूनिट्स में खेलना आना चाहिए हम लोगों को। तो ये बेटा ये निकाला, उससे क्या निकाला, जी स्टार आ गया। जी स्टार की वैल्यू कहाँ पुट की है बेटा, इस वाले फॉर्मूले में पुट की दोबारा से, बिकॉज हमें 0.5 मोलर सोल्यूशन के लिए कापा निकालना था, उसके लिए हमें जी स्टार चाहिए था। तो क्या किया हमने, इस जी स्टार को यहां पर यूज कर लिया, ठीक है। कापा निकालने के लिए हमें जी कंडक्टेंस दे रखा था, किसके लिए, 0.5 मोलर सोल्यूशन के लिए। ये जो कहानी हुई है ये 0.2 मोलर सोल्यूशन के लिए हुई है, ये जो कहानी हुई है वो 0.5 मोलर सोल्यूशन के लिए हुई है, तो डिफरेंट है ना। 0.2 मोलर सोल्यूशन में मैंने कुछ नहीं किया, वहां से सेल कांस्टेंट निकाल के 0.5 मोलर में डाल दिया, ठीक है ना, जिससे मेरा जी स्टार की वैल्यू पता थी, जी मुझे क्वेश्चन में दे रखा था, नहीं दे रखा था, रेजिस्टेंस दे रखा था, तो मैंने क्या किया, उसका उल्टा कर दिया, उसका रेसिप्रोकल कर दिया, तो क्या हो गया, वन बाई एट्टी, टू एटी ले लिया। देखो वन बाई क्या ले लिया मैंने, टू एटी ले लिया, ठीक है। तो उससे क्या आ गया, कापा आ गया मेरा। कापा को बेटा यहां पुट किया बिकॉज कापा तो नहीं निकालना था मुझे, मुझे तो मोलर कंडक्टिविटी निकालनी थी, तो मोलर कंडक्टिविटी का फॉर्मूला ये वाला होता है, हमें पता ही है। तो कापा यहां पुट करके, मोलैरिटी पुट करके क्या करा हमने, आंसर निकाल लिया। कितना आ गया मेरा, 5 आया था। बट इसकी यूनिट्स क्या थी, मैंने बताया था आपको, अगर इसकी यूनिट्स होती है मोल पर लीटर, ध्यान सुनना प्लीज, अगर इसकी यूनिट है मोल्स पर लीटर और ये है हमारा किसमें, ये कापा किसमें, सीमेन, राइट, सीमेन सेंटीमीटर इनवर्स, तो क्या होगा, जो यूनिट्स आएंगी वो ये होंगी बेटा, siemens centimetre square mole inverse. But हमसे क्या पूछा था, हमसे ना ये इस यूनिट में पूछा था siemens metre square mole inverse, तो कुछ नहीं करा मैंने, सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब बताओ समझ में आया या नहीं आया? अब पोल रन करूं दोबारा से, अब बताओ समझ में आया या नहीं आया गाइस, है ना। कंडक्टिविटी और कंडक्टेंस में ऐसे ही न्यूमेरिकल आते हैं पेपर के अंदर, तो आप दो फॉर्मूले बस अगर लर्न कर लो तो आप ऐसे क्वेश्चन आराम से कर सकते हो जो जेईई मेंस के लेवल के होते हैं, ठीक है। तो आई थिंक ये देखो इसमें हमें समझ में आ रही है बात, नहीं आ रही है? हाँ ना में जवाब दीजिए बेटा, पोल आ रहा है आपकी तरफ। ओके, बहुत बढ़िया बेटा। तो इसका मतलब मुझे लगता है कि कंडक्टेंस और कंडक्टिविटी पे अगर हम ये न्यूमेरिकल समझ लें तो हमें अल्टीमेटली दो ही फॉर्मूले में डील करना होता है। एक कौन सा, एक ये वाला फर्स्ट फॉर्मूला जिसका नाम है kappa is equal to G star into G. और दूसरा फॉर्मूला क्या है बेटा, ये वाला molar conductivity, that is kappa into thousand by M. बस ध्यान रखना, बच्चे गलती यूनिट्स में ही करेंगे, तो मोलैरिटी की यूनिट्स मोल पर लीटर लेना और कापा की यूनिट सीमेंस सेंटीमीटर इनवर्स लेना, तब जाके आंसर इसमें आएगा siemens centimetre square mole inverse, ठीक है। अकॉर्डिंगली पेपर में अगर ये पूछा है तो इसमें लिख देंगे भाई सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर में कन्वर्ट करना आती है ना, तो इजी रहेगा, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो आई थिंक गाइस ये इंफॉर्मेटिव सेशन लगा हुआ आपको। पंद्रह मिनट में मैंने कोशिश की है कि कंडक्टिविटी और कंडक्टेंस के फॉर्मुलेस और उनको अप्लाई करना सिखा दूं आपको जेईई मेंस के क्वेश्चंस के अंदर, ठीक है। तो thank you for watching, thank you so much.